जय हिंद, नमस्कार साथियों, physical Education Fiza के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम राजेश कुमार है। साथियों, आप सभी लोग कैसे हैं? आप सभी लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही स्वस्थ होंगे, अपने परिवार के साथ बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी लोगों की तैयारी भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो साथियों, आज हम लोग महत्वपूर्ण कुल 30 MCQ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जो क्वेश्चन हैं वो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए हैं, चाहे वो UP TGT, KVS, NVS, Haryana, MP and other state के जो भी एग्जाम्स हुए हैं उनसे क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का practice set question number first. Hockey goal के ब्लैक बोर्ड की ऊंचाई होती है। ब्लैक बोर्ड क्या होता है? जो हॉकी का जो गोल पोस्ट होता है ये पीछे का, तो यहाँ पे साइड में लगा होता है ब्लैक बोर्ड लगा होता है। आप लोगों ने देखा होगा, ये लगा होता है, ब्लैक बोर्ड लगा होता है। तो उसकी हाइट पूछा गया है क्वेश्चन में, और किस कलर का होता है, वो ब्लैक कलर का ही होता है, इसलिए उसको ब्लैक बोर्ड बोलते हैं। तो इसकी जो हाइट होती है कुल एट्टी एटीन इंच होती है, अट्ठारह इंच। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी तकनीक दौड़ को समाप्त करने की नहीं है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है कौन सी दौड़ को फिनिश करने की टेक्निक नहीं है, तकनीक नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer. Torso finish नहीं होता, बाकी रन थ्रो होता है, लॉन्ग लॉन्ग होता है, लंज होता है और शोल्डर श्रग होता है, ये तीनों होते हैं। Okay friends, next question, sit and reach test मापता है। सीट एंड रीच टेस्ट क्या मेजरमेंट करता है? तो ये मेजरमेंट करता है हैमस्ट्रिंग और पीठ का जो लचीलापन होता है उसको ये मेजरमेंट करता है sit and reach test. Okay, next question, निम्न में से किस परीक्षण का उपयोग मांसपेशियों की सहन शक्ति को समय मापने के लिए नहीं किया जाता है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है वह कौन सा परीक्षण है जो मांसपेशियों की सहन शक्ति को मेजरमेंट करने के लिए नहीं किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, ये जो 12 मीटर दौड़ एवं चलना होता है यह सहन शक्ति को मेजरमेंट करने के लिए नहीं किया जाता है। बाकी सिटअप्स, फ्लेक्स आर्म हैंग और दूर तक चलना, यह इंडोरेंस को सॉरी सहन शक्ति को मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से खेल में प्रतियोगिता के दौरान समय अवकाश प्रदान नहीं किया जाता है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है समय अवकाश प्रदान नहीं किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, फुटबॉल में कोई भी समय अवकाश प्रदान नहीं दी किया जाता है, टाइम आउट नहीं होता है। ओके फ्रेंड्स, फुटबॉल में कोई टाइम आउट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
लोगों में किसी कार्य के प्रति उत्साह उत्पन्न करना व उन्हें प्रोत्साहित करना क्या है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लोगों में किसी भी कार्य के लिए हम उन्हें प्रेरणा देते हैं और उन्हें उत्साह से भर देते हैं तो उस कार्य को करने को क्या कहा जाता है? ए मूल्यांकन, बी जनसंपर्क, सी नेतृत्व, डी उपरोक्त में से उपरोक्त तीनों। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option C is a right answer, नेतृत्व करना कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा संक्रामक रोग है? चार ऑप्शन दिए गए हमारे सामने, पूछा जा रहा है कौन सा संक्रामक रोग है। तो वायरल बुखार, हड्डी टूट जाना, कैंसर एंड दिल का दौरा। जो वायरल फीवर होता है ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, वायरल बुखार। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, एथलेटिक्स में सिंथेटिक ट्रैक का पहली बार प्रयोग कब किया गया था? क्वेश्चन पूछा जा रहा है, फर्स्ट टाइम जो एथलेटिक्स इवेंट में सिंथेटिक ट्रैक का प्रयोग किया गया था वो किस ओलंपिक में किया गया था? तो जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 1968 मैक्सिको ओलंपिक में फर्स्ट टाइम सिंथेटिक ट्रैक का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट मैदान कहाँ पर स्थित है? पूरे वर्ल्ड में सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा चैल, इंडिया में ये चैल नामक स्थान पे सबसे ऊंचा स्थान है किसका? क्रिकेट का। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, उंगली में चोट लगने पर किस प्रकार के बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है उंगली में जब हमारी चोट लग जाती है तो किस प्रकार का बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? तो रोलर बैंडेज, त्रिकोणीय बैंडेज, टूर्निकेट बैंडेज और क्रैप बैंडेज। तो this question is a right answer, option A is a right answer, roller bandage का प्रयोग किया जाता है जब हमारी उंगली में चोट लग जाती है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, निम्न में से किसने अपने कथन में खेल के शब्द को मनोरंजन का यथेष्ट रूप कहा है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है निम्न में से किसने कथन में खेल के शब्द को मनोरंजन का यथेष्ट रूप कहा है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा जॉन एच फिनले ने यथेष्ट रूप कहा है मनोरंजन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेप्टाथलान की तीसरी इवेंट है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है हेप्टाथलान जो होता है महिलाओं का जो इवेंट होता है, इसमें कुल सात इवेंट होते हैं हेप्टाथलान में, तो इसमें जो तीसरा जो इवेंट होता है वो कौन सा होता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा जो गोला फेंक होता है वो तीसरा इवेंट होता है। हम आपको बता दें कि वो तीन इवेंट कौन-कौन से होते हैं, अरे वो सॉरी वो सेवन इवेंट कौन-कौन से होते हैं। ये दो दिनों में प्रतियोगिता कराई जाती है, first day and second day में। फर्स्ट डे में क्या-क्या होता है?
तो फर्स्ट डे में जो प्रतियोगिता होती है फ्रेंड्स वो होती है हंड्रेड मीटर हर्डल होती है, फिर हाई जंप होता है, फिर शॉर्ट पुट होता है, यही शॉर्ट पुट पूछा गया है, और फिर होता है टू हंड्रेड मीटर होती है। फिर सेकेंड डे में जो प्रतियोगिता होती है होती है लॉन्ग जंप होता है, जेवलिन थ्रो होती है, और लास्ट इवेंट जो होता है वो हंड्रेड सॉरी एट हंड्रेड मीटर होता है। अब कभी कभी पूछ पूछ देता है एग्जाम में कि इसमें से जो ट्रैक प्रतियोगिता कौन कौन सी होती है और फील्ड प्रतियोगिता कौन कौन सी होती है, ये अक्सर आजकल पूछा जा रहा है एग्जाम में। तो इसमें से ट्रैक प्रतियोगिता कौन कौन सी है, हंड्रेड मीटर हर्डल ट्रैक प्रतियोगिता है, और टू हंड्रेड मीटर, फिर एट हंड्रेड मीटर, कुल कितनी हो गई, तीन हो गई ट्रैक प्रतियोगिता। और ये कौन सी हो गई फील्ड प्रतियोगिता कौन कौन सी है, high jump, shot put, long jump and javelin throw. चार हमारी कौन सी हो गई, ये फील्ड इवेंट हो गए। ओके फ्रेंड्स, कुल कितने इवेंट होते हैं, सात इवेंट होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इससे जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा आसन अधोमुख स्थिति प्रो लाइन में किया जाता है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है वह कौन सा आसन आसन होता है जो प्रो लाइन में किया जाता है, अधोमुख पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer, शलभासन जो होता है ये प्रो लाइन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट दी गई है और सूची सेकंड दी गई है हमारे सामने। ऑक्सीजन तंतु एक्सोन ये किसको कोरिलेट करता है, तो ये करता है स्नायु तंत्र को कर, तंतु को करता है। फिर उसके बाद जो अवातजीवी है, अनाक्सी है, तो ये किसको कोरिलेट करता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो एक्टिविटी होती है उसको क्या कहा जाती है, एनारोबिक कहा जाती है। एरोबिक किसको कहा जाता है, जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। फिर उत्तेजन किसको कहा जाता, किसको कोरिलेट करता है, ये उद्दीपन के प्रति प्रतिक्रिया। नेक्स्ट है ग्लूकोज किसको कोरिलेट करता है, ये शर्करा को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer friends. Next question देखते हैं हम लोग, सोशियोग्राम डैश की माप करने का एक साधन है। जो सोशियोग्राम होता है ये किसको मेजरमेंट, क्या मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है, तो जो समूह के सदस्यों के बीच क्या संबंध को स्थापित करना और आकर्षण को करना सोशियोग्राम कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, विशेष ओलंपिक में कौन प्रतिभागी होते हैं? पूछा जा रहा है जो स्पेशल ओलंपिक गेम्स जो होते हैं कौन प्रतिभागी होते हैं? ए मानस शारीरिक रूप से विकलांग, बी मानसिक रूप से मंद बच्चे और वयस्क, सी ए और बी दोनों, डी बुजुर्ग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option C is a right answer होगा फ्रेंड्स। यह शारीरिक रूप से विकलांग जो बच्चे होते हैं उनके लिए होता है और मानसिक रूप से मंद बच्चे जो होते हैं उनके लिए होता है special Olympic. Next question, 60 foot के वृत्त का व्यास है। तो जो 60 फुट का जो वृत्त होता है, सर्कल होता है, उसका व्यास क्या होता है? तो 2.135 मीटर होता है उसका व्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाइए। सूची फर्स्ट दी गई है और सूची सेकंड दी गई है, जो क्या है कि सूची फर्स्ट फेडरेशन के साइटों के नाम है, जो गेम्स हैं उनके फेडरेशन है, और फिर उसके बाद इधर गेम्स दिया गया है, तो उसको हम लोग मिला लेते हैं। तो फिला किसकी फेडरेशन है? तो ये कुश्ती की फेडरेशन है फिला। फिर आई आई ए एफ है, ये किसकी है? हॉकी की है। किसकी ये? हॉकी की है। फिर आई एच एफ है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, ये किस, सॉरी सॉरी फ्रेंड्स, जो आई ए ए एफ है ये किसकी है? ये एथलेटिक्स की है। आई एच एफ किसकी है? तो ये हॉकी है, हॉकी की है। और जो फीफा है ये किसकी है? ये फुटबॉल की। फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हम बता दें आप सभी लोगों को, आ, हॉकी, आ, हॉकी कब जो आई एच एफ है ये कब इस्टेब्लिश हुआ था? तो ये सात जनवरी सेवन जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी फोर को इस्टेब्लिश हुआ था। और जो फुटबॉल की जो फेडरेशन है फीफा, ये कब इस्टेब्लिश हुई थी? Federation international de football association. जो फुटबॉल की फेडरेशन है ये कब इस्टेब्लिश हुई थी? 21 मई 1904 को। और एथलेटिक्स की जो फेडरेशन है ये कब इस्टेब्लिश हुई थी? तो ये 17 जुलाई 1912 को हुई थी फ्रेंड्स। ओके, नेक्स्ट है उसके बाद क्या बोलते हैं कि कुश्ती की जो फेडरेशन है ये कब इस्टेब्लिश हुई थी? फिला, तो ये हुई थी 1912 को। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। एशियाई खेलों में एक स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला प्रतियोगी हैं। एशियाई जो खेल होते हैं उसमें क्या बोलते हैं, एक स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, जो कमलजीत संधू है, इन्होंने फर्स्ट टाइम एशियाई खेलों में क्या जीता था? गोल्ड जीता था। और वो भी किस एशियाई गेम्स में? तो 1970 में जो एशियाई गेम्स हुए थे उसमें इन्होंने जीता था, बैंकॉक में जो हुए थे 400 मीटर की रेस में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। और भारत सरकार ने इन्होंने इनको 1971 में पद्मश्री प्रदान किया था कमलजीत संधू को। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
खेलकूद की चोटों के पुनर्वास में निम्नलिखित में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? जो खेलकूद में जो चोटें, चोट लग जाती है किसी खिलाड़ी को, तो पुनर्वास के लिए उनमें से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो जो संयोधी व्यायाम होते हैं, अब संयोधी व्यायाम क्या होते हैं हिंदी में दिया है, तो जो करेक्टिव जो एक्सरसाइज होती हैं उनके द्वारा हम लोग क्या बोलते हैं, प्लेयर्स को सही करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं जिससे आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, पट अवस्था में अर्थात छाती के बल लेटना, क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है। पट अवस्था में अर्थात छाती के बल हमें लेटना है, दाईं बांह ऊपर की ओर और बाईं बांह बगल में रखना है। इसके बाद दाईं बांह को सिर के ऊपर और उठाना है। क्या करना है? ऊपर की ओर उठाना है। बाएं हाथ के नीचे दबाना और फिर बाएं नितंब को ऊपर उठाना। यह व्यायाम विकृति के लिए लाभदायक है। कौन सी एक ऐसी जो विकृति होती है वो उसके लिए लाभदायक होती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option A is a right answer होगा। जो काइफोसिस होता है उसके लिए ये एक्सरसाइज लाभदायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंटीना को नेट में इस तरह लगाया जाता है। तो एंटीना जो होता है वो किस तरह लगाया जाता है? उसकी नेट से ऊंचाई है। तो एंटीना किस खेल में यूज होता है? तो एंटीना जो यूज होता है ये वॉलीबॉल में यूज होता है। एंटीना जो हमारा नेट होता है, ये नेट हो गया हमारा, ये पोल है दोनों तरफ, और जो एंटीना होता है ये ऊपर लगाया जाता है। तो कुल एंटीने की जो हाइट होती है 1.80 मीटर होती है, और 1 मीटर क्या होता है, एंटीना नेट के अंदर होता है, और 80 सेंटीमीटर जो होता है क्या होता है, वो ऊपर होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा friends, option B is a right answer होगा। एंड जो वॉलीबॉल होता है उसका मेजरमेंट क्या होता है, एट्टीन इंटू नाइन मीटर होता है लेंथ और width. Okay friends, next question देखते हैं हम लोग। हाइपर टेन, हाइपर एक्सटेंशन तब होता है जब एक्सटेंशन का कोण डैश के परे होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है।
तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा 180 अंश is a right answer. Hypertension कब होगा? जब बहुत एक्सटेंशन, एक्सटेंशन मीन्स होता है प्रसार, ज़्यादा से ज़्यादा, जब ये हमारे पैर बहुत ज़्यादा ये होगा फैलेगा तो हमें क्या बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो जब एक्सटेंशन का कोण कितना होगा, 180 से परे होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। निम्न में से कौन सी चोट बास्केटबॉल के खिलाड़ियों में आम है? वह कौन सी चोट होती है जो बास्केटबॉल के खिलाड़ियों में आम, मतलब कि बहुत ज़्यादा लगती है? तो कंधे की जो चोट होती है, नितंब की पार्श्विक सपार्श्विक अस्थिबंध की चोट, सिर की चोट, टखने की अग्र और पार्श्विक अस्थिबंध चोट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा friends, option D is a right answer होगा। टखने की अग्र पार्श्विक अस्थिबंध जो चोट होती है वो सबसे ज़्यादा लगती है बास्केटबॉल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभिन्न प्रशिक्षण विधियों में प्रयुक्त मांसपेशी संकुचन नीचे दिए गए हैं तथा मांसपेशी संकुचन के नाम नीचे दिए गए हैं। सही क्रम का क्या करना, उसका पता लगाना है हमें। फर्स्ट, लगातार सर्वाधिक दबाव के चलते मांसपेशी छोटी होते हुए समस्त जोड़ों के कोणों पर संपूर्ण गति फैलाव पैदा करती है। फिर सेकंड है, लगातार दबाव के चलते संकुचन के समय मांसपेशी सिकुड़ जाती है। फिर थर्ड है, बिना वाया लंबाई बदले मांसपेशी संकुचन होता है। फोर्थ है, संकुचन के समय मांसपेशी लंबी हो जाती है। क्वेश्चन पूछ रहा है, विभिन्न प्रशिक्षण विधियों में प्रयुक्त मांसपेशी संकुचन नीचे दिए गए तथा मांसपेशी संकुचन के नाम कूट में दिए गए, उनका सही क्रम हमें खोजना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा friends. Isokinetic, isotonic and isometric, option D is a right answer होगा फ्रेंड्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। डेकाथलान के खेल में अंतिम स्पर्धा डैश होती है। तो जो डेकाथलान होता है ये किसका इवेंट होता है? ये पुरुषों का इवेंट होता है डेकाथलान। इसमें कुल कितने इवेंट होते हैं? तो डेकाथलान में कुल होते हैं दस इवेंट होते हैं। यह प्रतियोगिता कितने दिनों में कराई जाती है? दो दिनों में कराई जाती है। ये सब सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं आप सभी लोगों को बता रहा हूँ। तो ये प्रतियोगिता दो दिन में कराई जाती है। फर्स्ट डे में कौन-कौन सी प्रतियोगिता होती है और सेकेंड डे में कौन-कौन सी प्रतियोगिता होती है।
कौन-कौन सी ट्रैक प्रतियोगिताएं होती हैं और कौन-कौन सी फील्ड प्रतियोगिताएं होती हैं, इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट डे में जो प्रतियोगिता होती है, पहले होती है 100 मीटर होती है, फिर उसके बाद होता है लॉन्ग जंप होती है, फिर शॉर्ट पट होता है और हाई जंप, और फर्स्ट डे का लास्ट इवेंट जो होता है वो 400 मीटर होता है। ओके, फिर सेकेंड डे में जो प्रतियोगिता होती है 100 मीटर हर्डल होता है, सॉरी 110 मीटर हर्डल होता है, 110 मीटर हर्डल होता है। फिर उसके बाद डिस्कस थ्रो होता है, फिर होता है पोल वाल्ट होता है और होता है जेवलिन थ्रो होता है। और दूसरे दिन की लास्ट प्रतियोगिता पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में, तो दूसरे दिन की लास्ट जो प्रतियोगिता होती है वो 1500 मीटर होती है फ्रेंड्स। अब हम देख लेते हैं इसमें कौन-कौन सी ट्रैक प्रतियोगिता होती है। तो इसमें से ट्रैक प्रतियोगिता कौन-कौन सी है, ये 100 मीटर, 400 मीटर, 110, 110 मीटर हर्डल और 1500 मीटर। ये क्या होते हैं, ये चारों हमारी ट्रैक प्रतियोगिता होती हैं। और छः होती हैं कितनी, ये फील्ड इवेंट होते हैं। क्या होते हैं छः, ये फील्ड इवेंट होते हैं। Long jump, shot put, high jump, discus throw, pole vault and javelin throw. ये क्या है, छः हमारी हो गई फील्ड इवेंट हो गए और चार हमारे क्या हो गए, ये ट्रैक इवेंट हो गए। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। एस का संबंध है, जो एस का संबंध ये किससे किससे होता है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, लॉन टेनिस से संबंध होता है एस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। मोटर घटक स्ट्रेंथ के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रशिक्षण विधि अपेक्षित होती है? मोटर घटक जो स्ट्रेंथ होते हैं उसके लिए निम्नलिखित में कौन सी प्रशिक्षण विधि होती है, जो ट्रेनिंग होती है, अपेक्षित होती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, जो प्लायोमेट्रिक होती है, ये ज़्यादा बेटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। स्कूल गेम्स फेडरेशन की स्थापना भारत में हुई, तो school games federation of India जो उसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये 1954 में हुई थी school games federation of India की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। हिचकिक विधि किस इवेंट की तकनीक है? जो हिचकिक जो विधि होती है किस इवेंट की टेक्निक होती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा friends, option A is a right answer, ये लॉन्ग जंप की टेक्निक है। ओके फ्रेंड्स, तो साथियों, आप सभी लोगों को आज का प्रैक्टिस सेट कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपको मेरी, मेरी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग। Thanks for watching, best of luck, bye bye, love you all.